चोदा नमबर, जो भी आत्मयवानी द्वारा प्रैक्टिकल लाइस के प्रभाव द्वारा संपर्क में आई है, वा संपर्क में आने के उमीदवार है, उन आत्माओं को रुहानी शक्ती का अनुभव कराओ. जैसे भगत लोग स्थूल भोजन का ब्रत रखते हैं, तो सर्विस एवल ग्यानी तो आत्माओं को व्यर्थ संकलब, व्यर्थ बोल, व्यर्थ करम की हल्चल से परे, एकागरता, अर्थात, रुहानियत में रहने का ब्रत लेना है, तब आत्माओं को ग्यान सूरे का चमतकार सकेंगे.